इससे पहले हमने जो है वो स्नैग ट्री का जो है एक डेड ट्रीज़ जो हैं उनका जो है वो देखा है कि डेड ट्रीज़ के अंदर होल्स हैं। अब होल्स जो हैं वो क्या सिर्फ बर्ड्स ही इस्तेमाल करते हैं या कोई और जो है वो जानवर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर इस इलाके में जहाँ पर ये मॉइस्ट टेम्परेट कोनिफर फॉरेस्ट है, यहाँ पे दो टाइप की फ्लाइंग स्क्विरल्स पाई जाती हैं। एक लार्ज रेड जो है वो फ्लाइंग स्क्विरल है, दूसरी जो है वो ग्रे कश्मीरी फ्लाइंग स्क्विरल है। ये जो फ्लाइंग स्क्विरल्स हैं बेसिकली ये इन्हीं जो जो होल्स हैं जो वुड पैकर ने बनाए थे उसको ज़रा जो है वो मज़ीद ओपन और वाइडन कर लेती हैं और वहाँ पे नेस्टिंग करती हैं। इसमें जो ग्रे कश्मीरी फ्लाइंग स्क्विरल है ये तो टोटली डिपेंडेंट होती है कि उसी होल के अंदर ही जो जो है वो जगह ले ले, लेकिन जो लार्ज रेड फ्लाइंग स्क्विरल है वो थोड़ा सा उसको वाइड करती है। अब ये जो फ्लाइंग स्क्विरल्स हैं इनका जो है इकोसिस्टम में क्या रोल है? स्क्विरल्स जो हैं वो अमूमन नट्स जो हैं उनको खाती हैं, बीज जो है खाती हैं, फ्रूट्स खाती हैं। लिहाजा ये जो स्क्विरल्स हैं ये बिल्कुल top of the tree by some means किसी ना किसी तरह बिल्कुल उस ऊपर वाले हिस्से तक पहुंच जाती हैं, क्योंकि ये बिल्कुल टॉलेस्ट ट्रीज़ हैं और ऊपर तक चढ़ना इनके लिए जो है वो इन स्क्विरल्स के लिए ज़्यादा आसान है कंपैरेटिव टू जो है वो अदर स्मॉलर मैमल्स। तो ये उन फ्रूट्स को जो है वो खाएंगी। अब वो फ्रूट्स जो हैं उनके अंदर सीड्स हैं, लिहाजा कुछ जो है वो फ्रूट ये खा लेंगी, कुछ जो है वो नीचे गिर जाएगा, कुछ आधा खाया हुआ नीचे जो है वो गिर जाएगा। इस तरह जो है ये जो स्क्विरल्स हैं ये अपनी खुराक के साथ साथ जो है बहुत सारे सीड्स जो हैं उनको स्प्रेड करने का जो है वो बायस बनती हैं। तो ने, नेचर ने जहाँ पे जो है वो कोई सीड फैलाने का एजेंट नहीं है, सीड की स्प्रेड के लिए कोई जो है वो दूसरे एजेंट्स जो हैं वो हमें अगर कम नज़र आते हैं तो वहाँ पे उसने जो है इन स्क्विरल्स को ये काम सौंप दिया है, उसका एक रोल रख दिया है कि ख़ुद भी खाओ और इस जो तुमने खा लिया है उसको फैलाओ भी, ताकि तुम्हारी भी नस्ल बरकरार रहे और ये जो स्पीशी है, ये जो प्लांट्स हैं, इनकी भी नस्ल बरकरार रहे। इस तरह ये किसी जो है वो ह्यूमन एक्टिविटी के बगैर या ह्यूमन प्लांटेशन के बगैर ये जो सीड्स हैं ये उगते हैं और वो फॉरेस्ट जो है वो कायम व दायम रहते हैं, ये सर्कल जो है वो चलता रहता है। अब ये जो जो स्क्विरल्स होते हैं मोस्टली जो है वो रात के वक्त जो है वो एक्टिव होती हैं और समटाइम्स जो है ये जो स्क्विरल्स हैं ये इनके ऊपर जो है वो दूसरे प्रीडेटर्स निगाह रख के बैठे होते हैं कि ये हमारा प्रे है और इसको जो है वो हमने खाना है। इस तरह एक फूड चेन सी बन गई कि जो ट्री है उसमें वुड पैकर ने जो है वो जो होल्स किए हैं वो कैविटी जो डिवेलिंग एनिमल्स हैं, बर्ड्स और जो मैमल्स हैं, स्मॉल मैमल्स, वो उनके लिए जो है शेल्टर साइट्स हैं, वो वहाँ पे उनकी रिप्रोडक्शन साइट्स हैं, वहाँ पे मैमल्स भी हैं, वहाँ पे बर्ड्स भी हैं। जो बर्ड्स हैं और जो मैमल्स हैं वो दूसरे जो एज अ प्रे हैं, जो कि जो प्रीडेटर्स हैं वो उस उनको जो है वो खाएंगे। उन प्रीडेटर्स के अंदर जो है वो कौन-कौन शामिल हो सकते हैं? आउल्स हैं, पाम कैट्स हैं, येलो थ्रोट मार्टिन्स हैं, जो कि इन स्क्विरल्स के ऊपर जो है वो हमला करते हैं। इस तरह जो है वो हर्बीवोर जो है वो उसको कार्निवोर जो एनिमल्स हैं वो एक फूड चेन या एक जो नेक्स्ट लेवल का जो कंजप्शन है जो फूड की है, वो उन्होंने भी ज़िंदा रहना है कार्निवोर ने, लिहाजा उनके ऊपर फीड करना है। तो प्रे और प्रीडेटर रिलेशनशिप भी हमें यहाँ पर नज़र आ रही है। It's a food chain. अब ये जो फॉलन ट्रीज़ हैं, फॉलन जो सीड्स होते हैं, वो बहुत सारे ऐसे भी हैं कि वहाँ पे कॉकलेस फेजेंट जो है वो पाया जाता है। वो दूसरे जो बहुत सारे जो परिंदे हैं जो कि रात अपनी जो है दरख्तों के ऊपर बसर करते हैं और सुबह जो है वो चुनना शुरू कर देते हैं ये जो सीड्स होते हैं और या रूट्स जो हैं या ट्यूबरर जो रूट्स होती हैं प्लांट्स की, उनको फीड कर रहे होते हैं। तो सारा दिन जो है वो उस सॉइल को थोड़ा सा अपने जो है क्लॉ से निकाल के हटाकर वहाँ से जो है वो फीड करते हैं। इस तरह ये जो है एक फूड चेन चल भी रही है और जो है वो हर एक बेनिफिट भी उठा रहा है और पॉपुलेशन जो है एक ख़ास हद से जो है वो बढ़ भी नहीं रही है। तो ये जो है वो जो सीड्स हैं वो सोर्स ऑफ फूड हैं फॉर कॉकलेस फेजेंट के लिए, और जो कि ट्यूबर्स भी खाते हैं, ग्रासेस भी खाते हैं, इंसेक्ट्स को उनको भी खाते हैं। यहाँ पर जो है वो हम देख सकते हैं जो स्क्विरल है, सबसे पहली पिक्चर के अंदर स्क्विरल जो है वो अपना सीड लेके उसी जो है वो स्नैक ट्री के जो होल है उसके अंदर जो है वो बैठी हुई है और उसमें से कुछ खाएगी, कुछ जो है वो गिराएगी। रेड फ्लाइंग स्क्विरल हमें नज़र आ रही है। ये फ्लाइंग स्क्विरल जो है वो नीचे वाली पिक्चर के अंदर अपने उस नेस्ट के अंदर जो है वो सोई हुई है। यहीं पर जो है जो है वो उसकी बेबीज़ भी प्रोड्यूस होंगे। ज़रा साथ वाली जो है वो पिक्चर में अगर हम देखें तो उसमें जो है तीन चार जो स्क्विरल्स के जो स्मॉल यंग्स हैं वो उन्होंने बाहर उस होल से मुंह निकाला हुआ है। अपना जो नेस्ट बनाती हैं ये स्क्विरल्स, बहुत सारा जो प्लांट मटेरियल है जिसमें जो जो खुश्क किस्म के पत्ते हैं, तने हैं, बारीक बारीक सारी चीज़ें हैं, कहीं से पर मिल गए, कहीं से जो है वो कुछ और मटेरियल उसने इकट्ठा कर लिया। तो इस तरह से वो अपने जो नेस्ट है उसके अंदर नीचे ऐसे फ्लोर सारा बना रही थी, जैसे एक उसने कारपेट सा जो है वो बिछा लिया है और वहाँ पर जो है वो रिप्रोड्यूस करते हैं। तो ये एक जो है जो Moist Temperate Coniferous फॉरेस्ट हैं, वहाँ पे अगर हम देखें तो जो फॉरेस्ट का चाहे वो टॉप ऑफ द जो है वो ट्री है या उसका जो फ्लोर है, कोई भी ऐसा हिस्सा नहीं है जो एक फूड चेन का, एक साइकिल का, एक जो है न्यूट्रिएंट साइकिल जो उसके अंदर चल रहा है, वो कहीं पे भी इंटरप्शन नहीं है, कहीं पे भी जो है एक दूसरे से बेरब्तगी नहीं है, बल्कि एक दूसरे के ऊपर इंटर डिपेंडेंस है। और फिर ये जो मॉइस्ट टेम्परेट कोनिफर फॉरेस्ट हैं, ये इवेंचुअली आहिस्ता आहिस्ता जो है वो ड्राई टेम्परे ड्राई कोनिफर फॉरेस्ट के अंदर जो है वो चेंज हो जाते हैं। इसके अंदर यूजुअली जो है वो स्नैग ट्रीज़ के अंदर मोर देन ट्वेंटी कैविटीज़ होती हैं और बैट्स जो हैं वो भी कैविटी ड्वेलिंग फ्लाइंग मैमल्स हैं। बैट्स जो हैं वो रात के वक्त एक्टिव होती हैं और बैट्स में सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये कि इंसेक्ट्स को फीड करती हैं और जितना इनका वेट होता है, हाफ ऑफ बॉडी वेट जो है वो इन्होंने इंसेक्ट्स पर नाइट जो है वो फीड करने होते हैं। तो इसका मतलब है कि ये अगेन बहुत सारे इंसेक्ट्स के लिए जो है उसकी पॉपुलेशन को रेगुलेट करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए जो है वो इफ़ेक्टिव होती हैं। इस तरह और ये रात के वक्त बहुत सारे मॉथ्स जो होते हैं उनको जो है वो हंट करती हैं, तो मॉथ्स की जो पॉपुलेशन है वो जो है कंट्रोल हो जाती है। मॉइस्ट टेम्परेट कोनिफर फॉरेस्ट जो है वहाँ पे जो पाकिस्तान का नेशनल ट्री है सिदरस देवदारा, ये वहाँ पर पाया जाता है। और ये जो सिदरस देवदार, इसे हम जो है वो देवदार या दियार भी कहते हैं। दियार अमूमन हम जो है वो कुछ पंजाबी के एक्सेंट में जो है वो कहा जाता है। लकड़ी बहुत मज़बूत होती है और बड़ी लॉन्ग लास्टिंग होती है, बहुत खूबसूरत फर्नीचर जो है और लॉन्ग लास्टिंग फर्नीचर जो है वो इसका बनाया जाता है। और शायद इसी वजह से जो है वो इन दरख्तों को बड़ी बेदर्दी से जो है वो काटा भी जाता है और एक जो है वो इनको स्मगल भी किया जाता है। इन्हें जो है वो काट कर पानी में फेंक दिया जाता है, पानी जहाँ बहा कर ले जाता है बहुत दूर तक आगे नेट लगा के इस लकड़ी को निकाल लिया जाता है, क्योंकि लकड़ी पानी के अंदर डूबती नहीं है। तो इस तरह जो है आ, हमारे ये जो फॉरेस्ट हैं आहिस्ता आहिस्ता जो है वो अपनी खूबसूरती खो रहे हैं, क्योंकि इंसान की किसी न किसी हद तक जो है वो इंटरवेंशन वहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है।